हेलो गाइज मैं किश्यकुपताक mba.com से आज आपको हमारा टेश्पेड वाला RFID access control के बारे मैं बताऊंगा यह हमारा एक RFID access control है अब आपको मैं बताऊंगा किस तरीके से इसको configure करना होता है उसके connection पड़ती है और इंग जो होती है वो हमारी एंसी होती है यहलो वाली हमारे लॉक पोजिटीव है और उसके बाद हमने positive वाली तार को common वाली तार से मैंने connect कर रहा हूँ है कि common को positive हमेशा हर कीपड़ में देना बढ़ता है यह black वाली तार हमारी common black वाली तार negative है और यह हमारी exit बढ़नी तार है so guys आप देखेंगे हमने इसमे common plus red जोड़ा हूँ है इसको हमने only positive से जोड़ा हूँ है यह हमारी positive जोगी adapter से 12 volt आ रही है यह हमारी दो तार है यह एक तो हमारी negative आ रही है यहां से यह हमारे एक gray वाली जो है negative की है लॉग की और यह हमारी exit बटन की तार है कि तीनों को हमने एक अपना negative से गनेट करा हूँ है yellow वाली तार को हमने exit बटन जो की open की तार होती है और जो हमारी yellow वाली तार है यह हमारी लॉग की positive है सो इसकी programming कैसे होती है कैसे इसके बारे मतांगो आपको मैं इसमें होता है बाइडिफॉल्ट स्टार एक दो तीन चार पान छे सिक्स टाइम नाइन है है यह ग्रीन होताएगा वन दबाना है कोई भी कार्ट टच करना है है इस दबाना है और स्टार दबाकर भारत आना है तो वन टू थ्री फोर फाइफ सिक्स हैश वन अब आपको कोई आइडी करेट करनी है जासी कि मैंने ट्रिफ फोर टाइम वन कर दी मैं हैश दबाऊंगा अब मैं आइस पासवर्ड द्रिंट करता हूँ जैसे की 7890-Hash स्टार दबाकर मैं बारत दूँगा दूँगा फिर स्टार दबाकर मैं बारत दूँगा 7890-Hash स्टार इस तरीके से हम लोग पासवर्ड और कार्ट करें इसके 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 अगर आपको कोई भी क्वैरी होती है इंस्टॉलेशन के रिकार्डिंग कोई भी काम होता है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे नीचे तेवे नमर पर तेंक्यू गाइस